हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आपका हमारे quick study चैनल पे, जिसमें मैं आपके लिए लेकर के आया हूं राजस्थान पशु परिचर भर्ती का जो हमारा पार्ट भी है, जो हमारी सब्जेक्ट है पशुपालन विज्ञान, उसकी टॉप क्वेश्चन सीरीज। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। चैनल पर आप नए हैं तो फटाफट से चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब, ताकि आपको न्यू वीडियो नोटिफिकेशन मिलने में आसानी रहे। साथ ही साथ अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड्स को शेयर करिए जो कि पशु परिचर की तैयारी कर रहे हैं, ताकि वो भी quick study चैनल के माध्यम से अपनी पशु परिचर की तैयारी को काफ़ी शानदार तरीके से कर पाए। अगर आपको इन क्वेश्चंस के आंसर पहले पता है तो आप कमेंट के माध्यम से उनके आंसर भी दे सकते हैं, और आप इन क्वेश्चंस को ध्यान से पढ़िए ताकि आपके एग्जाम में अगर ये क्वेश्चन आए तो आपका क्वेश्चन गलत होने के चांसेज कम रहे। साथ ही साथ ये टॉप क्वेश्चन सीरीज आपके एग्जाम लेवल को ध्यान में रखकर बनाई गई है, जिससे आपके इनसे क्वेश्चन मिलने की संभावना ज़्यादा रहने वाली है। तो स्टूडेंट, आज का जो हमारा महत्वपूर्ण पशु परिचर के महत्वपूर्ण प्रश्नों में टॉपिक है वह है संतुलित पशु आहार, चारा, चारागाह विकास। इस टॉपिक को हम क्वेश्चंस के माध्यम से कंप्लीट करेंगे। साथ ही साथ मैं आपको बता दूं, अगर आपको पशुपालन विज्ञान के जो थ्योरी क्लासेस देखनी है तो वो भी चैनल पर आपको मिल जाएंगी, वहाँ पर भी जा कर के आप थ्योरी क्लासेस देख सकते हैं। तो शुरू करते हैं आज का हमारा फर्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर वन। वह आहार जिसमें पशु की समस्त आवश्यकताओं की पूर्ति करने तथा उसे स्वस्थ रखने के सभी आवश्यक तत्वों समुचित अनुपात उचित मात्रा में हो, यानी कि उस आहार में उचित मात्रा में वह समुचित अनुपात आवश्यक तत्व मौजूद होने चाहिए, वह आहार कौन सा आहार कहलाता है? हमारे ऑप्शंस हैं, ऑप्शन ए निर्वाह आहार, ऑप्शन बी संतुलित आहार, ऑप्शन सी वर्धक आहार, ऑप्शन डी है हरा आहार। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट में जो सही आंसर है वह आंसर है ऑप्शन बी संतुलित आहार। जी संतुलित आहार आहार के अंदर आवश्यक पोषक तत्व समुचित अनुपात में व उचित मात्रा में पाए जाते हैं, जिससे पशु का संपूर्ण विकास और वृद्धि होती है। साथ ही साथ इससे संतुलित आहार में रोग प्रतिरोधक क्षमता के भी तत्व पाए जाते हैं, जिससे पशु स्वस्थ रहता है। तो चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टू, साइलेज बनाने साइलेज बनाने में बनने वाली गैस है। जब साइलेज बनाया जाता है तब उसमें कौन सी गैस बनती है? हमारे ऑप्शन है option A C O two carbon dioxide, option B N O two nitrous oxide, C है option C H P O two, option D है H two O hydrogen. Question number two में सही आंसर है ऑप्शन ए सी ओ टू। जो साइलेज बनाते हैं उस समय कार्बन डाइऑक्साइड गैस बनती है।
चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थ्री, ग्लाइकोजन को कहा जाता है। जो ग्लाइकोजन है उसे अन्य किस नाम से जाना जाता है, अन्य किस नाम से बोला जाता है। वीडियो अच्छी लग रही है तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। चैनल पर नए हैं तो फटाफट से चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब, ताकि आपको न्यू वीडियो नोटिफिकेशन मिलने में आसानी रहे। स्टूडेंट, आप अपनी तैयारी को थोड़ा सीरियस होकर करें ताकि आपका जो सरकारी नौकरी लगने का सपना है वह साकार हो सके। क्योंकि अगर आप किसी भी क्लास में आप सीरियस नहीं हो रहोगे तो आप अपनी जो तैयारी कर रहे हैं वो तैयारी भी सही ढंग से नहीं हो पाएगी और आपका सिलेक्शन भी सही तरीके से नहीं हो पाएगा या सिलेक्शन हो ही नहीं पाएगा। तो मैं चाहता हूं कि आप बिल्कुल भी अपनी तैयारी के प्रति लापरवाही नहीं करें और अपनी तैयारी को सीरियस होकर करें, जिससे आपका जो सपना है सरकारी नौकरी लगने का वो पूरा हो सके। तो जो हमारा थर्ड क्वेश्चन है उसके ऑप्शन है ऑप्शन ए ग्लाइकोप्रोटीन, ऑप्शन बी पशु स्टार्च, ऑप्शन सी है लिग्निन, ऑप्शन डी है प्रोटीन। क्वेश्चन नंबर थ्री में सही आंसर है ऑप्शन बी पशु स्टार्च। जो ग्लाइकोजन है उसे अन्य नाम से जाना जाता है जिसे पशु स्टार्च भी कहा जाता है। और साथ ही साथ मैं आपको बता दूं जो ग्लाइकोजन है यह जंतुओं में संचित प्रमुख कार्बोहाइड्रेट के रूप में होता है। अधिकांश स्तनधारियों में जंतुओं में ग्लाइकोजन का संचय मुख्यतः लीवर और मांसपेशी के में मांसपेशियों के अंदर होता है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर, साइलेज बनाने हेतु प्रयुक्त बंद हवा स्थान को साइलो के प्रकार हैं। तो हमसे ये पूछा गया है कि जो साइलेज बनाया जाता है, जो साइलो के अंदर बनाया जाता है, तो साइलो कितने प्रकार के होते हैं। तो हमारे ऑप्शन है ऑप्शन ए बंकरनुमा, ऑप्शन बी टावरनुमा, ऑप्शन सी है खाईनुमा, ऑप्शन डी उपरोक्त सभी। क्वेश्चन नंबर फोर में सही आंसर है ऑप्शन डी उपरोक्त सभी। जो साइलेज बनाने वाले साइलो हैं, स्थान हैं, वह तीन प्रकार के होते हैं। पहला है बंकरनुमा, दूसरा टावरनुमा, तीसरा है खाई नुमा। साथ ही साथ मैं आपको बता दूं इनकी विशेषता यह रहती है कि इनमें जो हवा है वह प्रवेश नहीं कर पाती है। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। उसी के साथ साथ जो आपका एक और प्रकार है साइले का वह है गड्ढे नुमा। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फाइव, हे का अवयव है। तो हमारे ऑप्शन है ऑप्शन ए बरसीम, ऑप्शन बी रिंजका, ऑप्शन सी सोयाबीन, ऑप्शन डी उपरोक्त सभी। क्वेश्चन नंबर फाइव में सही आंसर है ऑप्शन डी उपरोक्त सभी। जो हे है उसके अवयव है बरसीम, रिंजका, सोयाबीन, तीनों से हे बनता है। और जो हे होता है इसके अंदर जो नमी की मात्रा होती है ये पंद्रह प्रतिशत होती है। और साथ ही साथ मैं आपको बता दूं जो सबसे अच्छा हे प्राप्त होता है वह बरसीम, रिंजगा और सोयाबीन आदि से बनता है।
साथ ही साथ मैं आपको बता दूं, अगर आपको हे के बारे में नहीं पता है तो ये हे वह संग्रहित चारा होता है जो चारे को पकने की अवस्था में काटकर सुखाकर एकत्रित कर लिया जाता है या संग्रहित कर लिया जाता है, उसे हे बोला जाता है। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्स, फसलों की वह अवस्था जिसमें साइलेज बनता है कहलाती है। हमारे ऑप्शन है option A milky stage, option B sugar stage, option C है फाइनल स्टेज, ऑप्शन डी है first stage. Question number six में सही आंसर है ऑप्शन ए मिल्की स्टेज। जो फसलों की वह अवस्था जिसमें साइलेज बनता है वह अवस्था मिल्की स्टेज कहलाती है। और मैं आपको बता दूं, जो मिल्की स्टेज होती है यह वह अवस्था होती है जिस समय फसलों को फसल के अंदर उपयुक्त नमी व अधिकतम पोषक तत्व होते हैं। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवन, कुक्कुट आहार निम्न में से कितना तंतु होना चाहिए? तो हमारे ऑप्शन हैं ऑप्शन ए पाँच प्रतिशत, ऑप्शन बी दस प्रतिशत, ऑप्शन सी बारह प्रतिशत, ऑप्शन डी पंद्रह प्रतिशत। क्वेश्चन नंबर सेवन में सही आंसर है ऑप्शन ए पाँच प्रतिशत। जो कुक्कुट आहार है उसके अंदर जो तंतु, तंतु बोले तो फाइबर, जो रेशेदार आहार होता है वो कितना होना चाहिए, तो वह पाँच प्रतिशत होना चाहिए। साथ ही साथ मैं आपको बता दूं, जो कुक्कुट को आहार दिया जाता है उसके अंदर जो मूंगफली का चूर्ण दिया जाता है वह मात्रा नौ से पाँच के जी प्रतिदिन होनी चाहिए और जो मछली का चूर्ण दिया जाता है वह दो से पाँच के जी प्रतिदिन होनी चाहिए और जो नमक दिया जाता है वह जीरो पॉइंट पाँच के जी होना चाहिए और जो मैंगनीज दिया जाता है वह भी जीरो पॉइंट पाँच के जी होना चाहिए और जो विटामिन मिश्रण है वह भी जीरो पॉइंट पाँच के जी होना चाहिए। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एट, पशु आहार की मात्रा निर्भर करती है। तो हमारे ऑप्शन है ऑप्शन ए पशु की लंबाई पर, ऑप्शन बी पशु की नस्ल पर, ऑप्शन सी पशु की ऊंचाई पर, ऑप्शन डी पशु के भार पर। क्वेश्चन नंबर एट में सही आंसर है जो क्वेश्चन नंबर एट है उसमें हमसे पशु आहार की मात्रा किन किन चीज़ों पर निर्भर करती है वह पूछा गया है। हमारे ऑप्शन है ऑप्शन ए पशु की लंबाई पर, ऑप्शन बी पशु की नस्ल पर, ऑप्शन सी पशु की ऊंचाई पर, ऑप्शन डी पशु के भार पर। क्वेश्चन नंबर एट में सही आंसर है ऑप्शन डी पशु के भार पर। जो पशु आहार दिया जाता है वह निर्भर करता है कि पशु का कितना भार है, उस हिसाब से उसको आहार दिया जाता है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नाइन, TDN का विस्तारित रूप है। हमें टीडीएन की फुल फॉर्म पूछी है, तो हमारे ऑप्शन है option A total digestible nutrient, option B है trans omega nutrient, option C है total dietary nutrients, option D है trans dietary nutrients. Question number nine में सही आंसर है ऑप्शन ए, जो टीडीएन का विस्तारित रूप है वह टोटल डाइजेस्टिबल न्यूट्रिएंट्स है। इसका सामान्य भाषा में अर्थ यह होता है कि टीडीएन में डाइजेस्टिबल यानी कि पाचक, जो तत्व है पूर्ण पाचक तत्व के बारे में हमसे पूछा गया है। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टेन, हे भूस नमी का प्रतिशत कितना होता है? जो हे है उसके अंदर नमी का कितनी प्रतिशत मात्रा होती है? हमारे ऑप्शन है ऑप्शन ए पंद्रह से बीस प्रतिशत, ऑप्शन बी पच्चीस से तीस प्रतिशत, ऑप्शन सी तीस से पैंतीस प्रतिशत, ऑप्शन डी पैंतीस से चालीस प्रतिशत। क्वेश्चन नंबर टेन में सही आंसर है ऑप्शन ए पंद्रह से बीस प्रतिशत जो हे है फूस है उसके अंदर नमी की मात्रा होती है। साथ ही साथ मैं आपको बता दूं इसके अंदर जो शुष्क पदार्थ की मात्रा होती है वह अस्सी से पिचासी प्रतिशत होती है। और जो अच्छी हे है वह बरसीम, रिंजगा और आदि जो फसलें होती है उनसे उत्पन्न होती है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर इलेवन, किस चारा फसल के प्रारंभिक विकास चरण में एच सी एन की मात्रा अधिकतम होगी? तो हमारे ऑप्शन है ऑप्शन ए बाजरा, ऑप्शन बी मोट दाल, ऑप्शन सी गंवार, ऑप्शन डी जवार। क्वेश्चन नंबर इलेवन में सही आंसर है ऑप्शन डी जवार। जो जवार है उसके अंदर प्रारंभिक विकास चरण में एच सी एन की मात्रा अधिकतम होती है। साथ ही साथ मैं आपको बता दूं जो जवार है इसकी फसल पचास प्रतिशत से ज़्यादा फूल आने के बाद में उपयोग में की ली जाती है। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, सूखे की दशा में पेड़ों की पत्तियां तथा झाड़ियों को गोवंश को खिलाया जाता है, इन चारों को कहा जाता है। जब ज़्यादातर जब सूखे की स्थिति उत्पन्न होती है तब पत्तियां तथा झाड़ियों को गोवंश को खिलाया जाता है तो वह चारा क्या कहलाता है? तो हमारे ऑप्शन है ऑप्शन ए रक्षित चारे, ऑप्शन बी सूखे चारे, ऑप्शन सी रसीले चारे, ऑप्शन डी आपातकालीन चारे। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व में सही आंसर है ऑप्शन डी आपातकालीन चारे। जब सूखे की स्थिति उत्पन्न होती है तो उसके बाद में जो चारा खिलाया जाता है वह आपातकालीन चारे के रूप में जाना जाता है। साधारणतया इसके अंदर भूसा, दाना, हरी घास, खली आदि दी जाती है। तो चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टीन, भंडारित हे की मात्रा होती है। हमारे ऑप्शन है ऑप्शन ए पंद्रह प्रतिशत, ऑप्शन बी बाईस प्रतिशत, ऑप्शन सी पच्चीस प्रतिशत, ऑप्शन डी अट्ठाईस प्रतिशत। क्वेश्चन नंबर थर्टीन में सही आंसर है ऑप्शन ए पंद्रह प्रतिशत। जो भंडारित हे की मात्रा होनी चाहिए वह पंद्रह प्रतिशत होनी चाहिए। यानी कि हम हमसे ये पूछा गया है कि जो भंडारित है इसके अंदर जो नमी की मात्रा होती है वह पंद्रह प्रतिशत होनी चाहिए।
साथ ही साथ मैं आपको बता दूं, जो अगर हे को अधिक सूखने पर इसके अंदर जो प्रोटीन और केरोटीन होता है वो उसकी हानि हो जाती है। तो चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर्टीन। अगर आपको वीडियो अच्छी लग रही है तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलिए। चैनल पर आप नए हैं तो फटाफट से चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब, ताकि आपको न्यू वीडियो नोटिफिकेशन मिलने में आसानी रहे। एक होलिस्टिन फ्रीजियन संकर नस्ल की गाय प्रतिदिन पंद्रह लीटर दूध दे रही है और पंद्रह प्रतिशत डी सी पी वाले उत्पादन आहार को उसे कितनी आवश्यकता होगी? तो हमारे ऑप्शन है, ऑप्शन ए तीन किलोग्राम, ऑप्शन बी चार पॉइंट पाँच किलोग्राम, ऑप्शन सी है छः किलोग्राम, ऑप्शन डी है सात पॉइंट पाँच किलोग्राम। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन में सही आंसर है ऑप्शन बी चार पॉइंट पाँच किलोग्राम उसे उत्पादन आहार की आवश्यकता होगी। साथ ही साथ मैं आपको बता दूं, जो होलिस्टन फ्रीजन है इसके दूध के अंदर जो वसा होती है वह चार पॉइंट पाँच प्रतिशत होती है। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, फीड का एन एफ ई से बना होता है। तो हमारे ऑप्शन है, option A digestible protein, option B घुलनशील carbohydrate, option C digestible crude fibre, option D है डाइजेस्टेबल वसा। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन में सही आंसर है ऑप्शन बी घुलनशील कार्बोहाइड्रेट। जो फीड एन एफ ई है घुलनशील कार्बोहाइड्रेट से बना हुआ होता है। साथ ही साथ मैं आपको बता दूं, जो कार्बोहाइड्रेट है का ज़्यादातर भाग हेमीसेल्यूलोज का व कुछ भाग शर्करा तथा स्टार्च का बना हुआ होता है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, नमी की खली में पाए जाने वाले तत्व हैं। तो हमारे ऑप्शन है, ऑप्शन ए एमिनो अम्ल, ऑप्शन बी ग्लूमेटिक अम्ल, ग्लूटेमिक अम्ल, ऑप्शन बी है एस्पार्टिक अम्ल, ऑप्शन डी उपरोक्त सभी। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन में सही आंसर है ऑप्शन डी उपरोक्त सभी। जो नमी की खली में एमिनो अम्ल पाया जाता है, ग्लूटेमिक अम्ल पाया जाता है, एस्पार्टिक अम्ल पाया जाता है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, निम्न खलियों में से कौन सी दुधारू पशुओं के लिए सबसे अच्छी समझी जाती है? ऑप्शन है, ऑप्शन ए खाल सीड खली, ऑप्शन बी नीम की खली, ऑप्शन सी सरसों की खली, ऑप्शन डी मूंगफली की खली। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन में सही आंसर है ऑप्शन डी, सॉरी हाँ इसका सही आंसर है ऑप्शन डी मूंगफली की खली, जो कि दुधारू पशुओं के लिए सबसे अच्छी समझी जाती है, क्योंकि जो मूंगफली की खली होती है उसके अंदर पच्चीस प्रतिशत जो प्रोटीन होता है, दस पॉइंट दो प्रतिशत कार्बोहाइड्रेट होते हैं तथा चालीस प्रतिशत वसा पाई जाती है।
और साथ ही साथ जो मूंगफली है वह वानस्पतिक प्रोटीन का एक सस्ता व एवं अच्छा प्रोटीन का साधन है। तो चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 18, भारी कार्य करने वाले एक बैल को कुल कितने दाने की आवश्यकता होती है, उसे कितनी मात्रा में जो आहार है वो देना चाहिए। हमारे ऑप्शन है ऑप्शन ए दो किलोग्राम, ऑप्शन बी तीन पॉइंट पाँच किलोग्राम, ऑप्शन सी तीन किलोग्राम, ऑप्शन डी है एक पॉइंट पाँच किलोग्राम। क्वेश्चन नंबर 18 में सही आंसर है ऑप्शन ए दो किलोग्राम, जो कि एक भारी कार्य करने वाले बैल को कुल आहार देना चाहिए। साथ ही साथ मैं आपको बता दूं जो हल्का कार्य करने वाले हैं, जैसे कि दिन में चार घंटे, उनको एक ही ग्रा दाना देना चाहिए। और जो मध्यम कार्य करने वाले हैं, जैसे एक दिन के अंदर चार से छः घंटे, उनको एक पॉइंट पाँच की ग्रा दाना देना चाहिए। और जो भारी कार्य करते हैं उनको जो दाना दिया जाता है, जैसे छः से आठ, उनको दो की ग्रा दाना दिया जाना चाहिए। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 19, पूसा जॉइंट नेपियर किसका संकर है? तो हमारे ऑप्शन है ऑप्शन ए नेपियर इंटू जवार, ऑप्शन बी है नेपियर इंटू बाजरा, ऑप्शन सी है बाजरा इंटू जवार, ऑप्शन डी है बाजरा इंटू जवार। स्टूडेंट ये दो ऑप्शन एक ही साथ है, लेकिन कोई बात नहीं, देखते हैं इसका आंसर कौन सा है। क्वेश्चन नंबर 19 में सही आंसर है ऑप्शन बी नेपियर इंटू बाजरा है, उसका संकरण है पूसा जॉइंट नेपियर। साथ ही साथ मैं आपको बता दूं जो नेपियर घास है उसको हाथी घास के नाम से भी जाना जाता है और ये आई ए आर आई नई दिल्ली द्वारा उत्पन्न की गई है। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 20, भैंस को प्रत्येक 100 किलो शारीरिक भार के लिए कितना शुष्क पदार्थ देना चाहिए? ऑप्शन है ऑप्शन ए 4.5 किलोग्राम, ऑप्शन बी 3.5 kilogram, option C 3 kilogram, option D है 2.5 किलोग्राम। क्वेश्चन नंबर 20 में सही आंसर है ऑप्शन सी 3 किलोग्राम आहार देना चाहिए जिसका भार 100 किलो हो उसको। साथ ही साथ मैं आपको बता दूं जो गाय, बैल, भैंस, सांड को जिनका शरीर 500 किलोग्राम भार तक होता है उन्हें 2.5% शुष्क पदार्थ देना चाहिए। और साथ ही साथ अगर जिनका भार 500 की ग्राम से अधिक है उनको प्रति 100 ग्राम शरीर भार पर 3 किलो ग्राम जो कि आहार है वह देना चाहिए। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 21, अच्छी साइलेज में नमी की प्रतिशत कितनी होनी चाहिए? हमारे ऑप्शन है ऑप्शन ए 30 से 40 प्रतिशत, ऑप्शन बी 40 से 50 प्रतिशत, ऑप्शन सी 50 से 60 प्रतिशत, ऑप्शन डी साठ से 70 प्रतिशत। क्वेश्चन नंबर 21 में सही आंसर है ऑप्शन डी 60 से 70 प्रतिशत जो एक अच्छी साइलेज है उसके अंदर नमी की प्रतिशत तो होनी चाहिए। साथ ही साथ मैं आपको बता दूं जो साइलेज है उसका जो पीएच मान होता है वह चार पॉइंट जीरो होता है।
अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 22, निम्नलिखित ज्वार प्रजातियों में कौन सी बहुकटनी नहीं है? ऑप्शन है ऑप्शन ए पूसा चरी 2, ऑप्शन बी है एमपी चरी 2, ऑप्शन सी है एमपी चरी, ऑप्शन डी है पूरी चरी 1। क्वेश्चन नंबर 22 में सही आंसर है ऑप्शन ए पूसा चरी 2, जो कि ज्वार प्रजातियों में बहुकटनी नहीं है और बाकी की जो तीनों ये बहुकटनी हैं। मैं आपको बता दूं जो ज्वार है इसकी खेती दाने और चारा दोनों के लिए की जाती है और साथ ही साथ इसके चारे में जो ज़्यादा पोषक तत्व होते हैं और इनकी जो एक कटाई हेतु जो किस्में है वह है एस तीन सौ छियासी, एस दो सौ इकतालीस, एस चार सौ इकतीस, पूसा चरी 2 और साथ ही साथ है इसके 855 एफ, जो कि ये एक कटाई हेतु उपयोग बोई जाने वाली बोई जाने वाली किस्में। साथ ही साथ जो हमसे इसमें पूछा गया था बहुकरणी, तो मैंने आपको बता दिया पूसा चरी 2 इसका सही आंसर है, क्योंकि यह एक कटाई हेतु उत्पन्न होने वाली फसल है। साथ ही साथ जो एमपी चरी 2 और एमपी चरी और पूरी चरी 1 है, यह बहुकटाई हेतु उपयोग की जाने वाली बहुकटाई हेतु लगाई जाने वाली ज्वार की फसलें। इसके साथ ही इसके अंदर जो बहुकटाई के लिए एक्स नौ सौ अट्ठासी थ्री बी है और पंतचरी भी, ये भी बहुकरणी वाली फसल है। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 23, मिस कावी व पूसा विशाल किस फसल की प्रजातियां हैं? तो हमारे ऑप्शन है ऑप्शन ए कपास, ऑप्शन बी जूट, ऑप्शन सी जई, ऑप्शन डी बरसीम। क्वेश्चन नंबर 23 में सही आंसर है ऑप्शन डी बरसीम, जो मिस कावी व पूसा विशाल है ये बरसीम की प्रजातियां हैं। साथ ही साथ इसकी जो बरसीम की प्रजातियां हैं उनके अंदर जो देसी है वह तो हैं फहाली, सेडी, जेडी, मिसकावी, खदरावी आदि। तो चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 24, ज्वार के दाने में प्रोटीन पाया जाता है। ऑप्शन है ऑप्शन ए 10.4%, ऑप्शन बी 20%, ऑप्शन सी 40%, ऑप्शन डी 50%। क्वेश्चन नंबर 24 में सही आंसर है ऑप्शन ए 10.4% ज्वार के दाने में प्रोटीन पाया जाता है। साथ ही साथ जो ज्वार की जो फसलें अभी भी आपको मैंने बताई थी और बता दें यूपी चरी 102 ये ज्वार की फसलें हैं। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 25, शुष्क पदार्थ की मात्रा के आधार पर बरसीम की पत्ती में कितना पाच्य प्रोटीन होता है? ऑप्शन है ऑप्शन ए 20%, ऑप्शन बी 15%, ऑप्शन सी 10%, ऑप्शन डी 5%। क्वेश्चन नंबर 25 में सही आंसर है ऑप्शन ए 20%, जो कि शुष्क पदार्थ की मात्रा के आधार पर बरसीम की जो पत्तियां होती हैं उनमें पाच्य प्रोटीन 20% होता है।
अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 26, मुर्गियों को खिलाने के लिए निम्न में से सबसे अच्छी खली कौन सी है? ऑप्शन है ऑप्शन ए सरसों की खली, ऑप्शन बी साल सीड की खली, ऑप्शन सी नीम की खली, ऑप्शन डी बिनोला की खली। क्वेश्चन नंबर 26 में सही आंसर है ऑप्शन डी बिनोला की खली, जो कि मुर्गियों को खिलाने के लिए सबसे अच्छी खली के रूप में मानी जाती है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 27, गाय के निर्वाह के लिए प्रति 1000 किलोग्राम शारीरिक भार पर पाचनशील क्रूड प्रोटीन की आवश्यकता होती है। ऑप्शन है ऑप्शन ए जीरो पॉइंट सात जीरो किग्रा, ऑप्शन बी है एक पॉइंट चार जीरो किग्रा, ऑप्शन सी है दो पॉइंट एक जीरो किग्रा, ऑप्शन डी है दो पॉइंट आठ जीरो किग्रा। क्वेश्चन नंबर 27 में सही आंसर है ऑप्शन ए जीरो पॉइंट सात जीरो पॉइंट सात जीरो किग्रा, जो कि गाय के निर्वाह के लिए 1000 किलोग्राम शारीरिक भार पर पाचनशील जो क्रूड प्रोटीन होता है उसकी आवश्यकता होती है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 28, एक ग्राम वसा ऑक्सीकृत होकर कितनी कैलोरी तापीय ऊर्जा प्रदान करती है? तो हमारे ऑप्शन है ऑप्शन ए 9.3 कैलोरी, ऑप्शन बी 8.4 calorie, option C 9.5 calorie, option D है 10.2 कैलोरी। क्वेश्चन नंबर 28 में सही आंसर है ऑप्शन ए 9.3 कैलोरी, जो कि एक ग्राम वसा ऑक्सीकृत होकर तापीय ऊर्जा प्रदान करती है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 29, बरसीम चारे के लिए सबसे अच्छी मिश्रित फसल है। ऑप्शन है ऑप्शन ए बरसीम प्लस जई, ऑप्शन बी है बरसीम और सरसों, ऑप्शन सी है बरसीम और जौ, ऑप्शन डी है बरसीम और गेहूं। क्वेश्चन नंबर 29 में सही आंसर है ऑप्शन बी बरसीम और सरसों, जो कि बरसीम चारे के लिए सबसे अच्छी मिश्रित फसल होती है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 30, पशु आहार जिसमें 18% से अधिक कच्चा रेशा पाया जाता है उसे कहा जाता है। ऑप्शन है ऑप्शन ए दाना, ऑप्शन बी आहार पूरक, ऑप्शन सी चारा, ऑप्शन डी है खनिज। क्वेश्चन नंबर 30 में सही आंसर है ऑप्शन सी चारा, जिसके अंदर 18% से अधिक कच्चा रेशा पाया जाता है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 31, निम्न में से कौन सा खाद्य मानक संपूर्ण पाचक तत्वों, पाचक क्रूड प्रोटीन, प्राप्य ऊर्जा, कैल्शियम, फास्फोरस तथा कैरोटीन पर आधारित है? हमारे ऑप्शन है ऑप्शन ए मॉरिसन का मानक, ऑप्शन बी कोहन का मानक, ऑप्शन सी आर्म्स बाई का मानक, ऑप्शन डी है थियर का मानक। क्वेश्चन नंबर 31 में सही आंसर है ऑप्शन ए मॉरिसन का मानक।
अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 32, एक दुधारू गाय को उसकी शरीर की रक्षा के लिए निम्न में से कितना दाना आहार दिया जाता है? हमारे ऑप्शन है ऑप्शन ए एक पॉइंट एक पाँच किग्रा, ऑप्शन बी दो से दो पॉइंट पाँच किग्रा, ऑप्शन सी है तीन या तीन पॉइंट पाँच किग्रा, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। क्वेश्चन नंबर 32 में सही आंसर है ऑप्शन ए एक से लेकर डेढ़ किग्रा शरीर सुरक्षा के लिए एक दुधारू गाय को आहार दिया जाता है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 33, अच्छी है के लिए फसल को काटना चाहिए। तो हमारे ऑप्शन है ऑप्शन ए फूल आने पर, ऑप्शन बी पकने पर, ऑप्शन सी फूल झड़ने पर, ऑप्शन डी पत्ते हटने पर। क्वेश्चन नंबर 33 में सही आंसर है ऑप्शन ए फूल आने पर। अच्छी है के लिए जो फसल काटी जाती है वह फूल आने पर काटी जाती है। साथ ही साथ मैं आपको हे की परिभाषा बता देता हूँ। हे होता क्या है? यह वह संग्रहित चारा होता है जो चारे के पकने की अवस्था में काटकर सुखाकर इसको एकत्रित कर लिया जाता है। ये पत्तीदार होता है एवं इसके रंग का, इसका जो रंग होता है पीलापन लिए हुआ होता है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 34, निम्नलिखित में से कौन सी एक वार्षिक तिपतिया घास है जो मुख्यतः सिंचित उपोष्ण कटिबंधीय क्षेत्रों में उगाई जाती है और जानवरों के चारे के लिए उपयुक्त होती है? हमारे ऑप्शन है ऑप्शन ए मिस्र की तिपतिया घास, ऑप्शन बी अल साइकस साई तिपतिया, ऑप्शन सी श्वेत तिपतिया घास, ऑप्शन डी है क्रिम्सन। क्वेश्चन नंबर 34 का सही आंसर है ऑप्शन ए मिस्र की जो तिपतिया घास है ये उपोष्ण कटिबंध क्षेत्रों में उगाई जाती है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 35, निम्न चारों में से किसमें सबसे अधिक पाचक प्रोटीन होती है? ऑप्शन है ऑप्शन ए लूसर्न, ऑप्शन बी है लोबिया, ऑप्शन सी गवार, ऑप्शन डी है बरसीम। क्वेश्चन नंबर 35 में सही आंसर है ऑप्शन डी बरसीम, जिसके अंदर सबसे अधिक पाच्य प्रोटीन होती है। साथ ही साथ मैं आपको बता दूं, साथ ही साथ मैं आपको बता दूं बरसीम में जो कि 20% सर्वाधिक प्रोटीन पाई जाती है, वह फास्फोरस और कैल्शियम जो 2% पाया जाता है वह वसा 3% होती है। और जो बरसीम होता है यह एक लेग्यूमिनेसी कुल का पौधा है जो भूमि में लगभग 40 किग्रा नाइट्रोजन स्थिरीकरण करने का काम करता है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 36। स्टूडेंट, अगर आपको वीडियो अच्छी लग रही है तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। चैनल पर आप नए हैं तो फटाफट से चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब ताकि आपको न्यू वीडियो नोटिफिकेशन मिलने में आसानी रहे। और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए ताकि आपके फ्रेंड्स भी जो कि राजस्थान पशु परिचर की तैयारी करें वो भी तो quick study चैनल पर अपलोड की गई थ्योरी क्लास और टॉप क्वेश्चन सीरीज की क्लासेज के माध्यम से अपनी तैयारी काफ़ी शानदार तरीके से कर पाएँ।
एच सी एन की लगभग कितनी मात्रा पशुओं के सेवन के लिए हानिकारक होती है? हमारे ऑप्शन है ऑप्शन ए जीरो पॉइंट पच्चीस ग्राम, ऑप्शन बी जीरो पॉइंट पचास ग्राम, ऑप्शन सी दो पॉइंट पचास ग्राम, ऑप्शन डी तीन पॉइंट पचास ग्राम। क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स में सही आंसर है ऑप्शन बी जीरो पॉइंट पचास ग्राम, जो कि एच सी एन की लगभग जो मात्रा होती है वह पशुओं के सेवन के लिए हानिकारक होती है। साथ ही साथ मैं आपको बता दूं जो एच सी एन जिसका पूरा नाम होता है हाइड्रोसाइनिक अम्ल, यह एक विषैला पदार्थ होता है और पशु द्वारा जब चारा अधिक खाया जाता है तो पशु की मृत्यु हो जाती है। पाँच सौ की ग्राम शरीर भार वाले पशु के लिए जो जीरो पॉइंट पाँच ग्राम एच सी एन है ये मृत्यु का कारण हो सकता है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन, नेपियर घास को किस कारण गवार या लोबियों में मिलाकर खिलाना चाहिए? ऑप्शन है ऑप्शन ए अशोधित रेशा अधिक होने के कारण, ऑप्शन बी ऑक्जेलिक अम्ल के कारण, ऑप्शन सी अधिकतर कार्बोहाइड्रेट के कारण, ऑप्शन डी अधिक एसियन के कारण। क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन में सही आंसर है ऑप्शन बी ऑक्जेलिक अम्ल के कारण जो नेपियर घास है उसको ग्वार व लोबिया के साथ मिलाकर खिलाना चाहिए। साथ ही साथ मैं आपको बता दूं इसमें जो अम्ल की जो मात्रा है ऑक्जेलिक अम्ल की मात्रा कम करने के लिए इसे दलहनी फसलों के साथ उगाया जाता है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टी एट, हाथी घास की कौन सी प्रजाति बहुवर्षीय है? हमारे ऑप्शन है option A Pusa joint, option B N B इक्कीस, option C Pusa joint Napier, option D है Napier first. Question number thirty eight में सही आंसर है option B N B twenty one, जो कि हाथी घास की बहुवर्षीय प्रजाति के रूप में है। साथ ही साथ मैं आपको बता दूं जो पूसा जॉइंट और नेपियर है यह दो से तीन वर्षीय है और जो पूसा जॉइंट नेपियर फर्स्ट आदि एक वर्षीय प्रजाति के रूप में है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन, शरीर को ऊर्जा प्रदान करता है। तो हमारे ऑप्शन है option A carbohydrate, option B खनिज लवण, ऑप्शन सी वसा, option D vitamin. Question number thirty nine में सही आंसर है ऑप्शन सी जो वसा है यह शरीर को ऊर्जा प्रदान करती है। और मैं आपको बता दूं एक ग्राम जब वसा ऑक्सीकृत होती है तो उससे हमें नौ पॉइंट तीन किलो कैलोरी ऊर्जा मिलती है। साथ ही साथ मैं आपको बता दूं जो विटामिन है जो कि शरीर में प्रतिरोधक क्षमता या रोगों से रक्षा करते हैं। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर्टी, साइलेज के किण्वीकरण में यूरिया की हानि कितने प्रतिशत से अधिक नहीं होनी चाहिए? ऑप्शन है ऑप्शन ए बीस से बाईस प्रतिशत, ऑप्शन बी पंद्रह से अट्ठारह प्रतिशत, ऑप्शन सी दस से बारह प्रतिशत, ऑप्शन डी है आठ से दस प्रतिशत। क्वेश्चन नंबर फोर्टी में सही आंसर है ऑप्शन सी दस से बारह प्रतिशत, जो कि साइलेज में किण्वीकरण में यूरिया की हानि दस से बारह प्रतिशत से अधिक नहीं होनी चाहिए। साथ ही साथ मैं आपको बता दूं, जब साइलेज को दबाया जाता है तो इसके अंदर 48 घंटे के बाद में किण्वन की प्रोसेस शुरू हो जाती है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 41, बरसीम का बीज प्रति हेक्टेयर कितना लगता है? ऑप्शन है ऑप्शन ए अट्ठारह से बाईस किलोग्राम, ऑप्शन बी पच्चीस से तीस किलोग्राम, ऑप्शन सी तीस से पैंतीस किलोग्राम, ऑप्शन डी है पंद्रह से बीस किलोग्राम। क्वेश्चन नंबर 41 में सही आंसर है ऑप्शन बी पच्चीस से तीस किलोग्राम, जो कि बरसीम का बीज एक हेक्टेयर प्रति लगता है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 42, पशुओं के शरीर में कैल्शियम की मात्रा कितने प्रतिशत पाई जाती है? हमारे ऑप्शन है ऑप्शन ए एक पॉइंट तीन प्रतिशत, ऑप्शन बी दो पॉइंट तीन प्रतिशत, ऑप्शन सी तीन पॉइंट तीन प्रतिशत, ऑप्शन डी चार पॉइंट तीन प्रतिशत। क्वेश्चन नंबर 42 में सही आंसर है ऑप्शन सी तीन पॉइंट तीन प्रतिशत, जो कि पशुओं के शरीर में कैल्शियम की मात्रा पाई जाती है, जो कि जीवों में हड्डियों के विकास के लिए आवश्यक है। अगर कैल्शियम की कमी होगी तो हड्डियों संबंधित हड्डियों से संबंधित जो रोग है वह ज़्यादा होंगे। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 43, वह चारा भूमि जिनको पशुपालक स्वयं उगाता है वह क्या कहलाती है? ऑप्शन है ऑप्शन ए कृत्रिम चारागाह, ऑप्शन बी प्राकृतिक चारागाह, ऑप्शन सी ए व बी दोनों, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। क्वेश्चन नंबर 43 में सही आंसर है ऑप्शन ए कृत्रिम चारागाह है। जिन्हें पशुपालक खुद उगाते हैं उन्हें कृत्रिम चारागाह कहा जाता है। और साथ ही साथ मैं आपको बता दूं, ये चारागाह उगाने के लिए उपजाऊ भूमि होनी चाहिए। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 44, निम्न में से दीनानाथ घास की विशेषता है। हमारे ऑप्शन है ऑप्शन ए ये एक विदेशी घास है, ऑप्शन बी घास की पत्तियां चौड़ी व धारदार व रसीली होती है, ऑप्शन सी वर्षा ऋतु के प्रारंभ में जून जुलाई में इसकी बुआई होती है, ऑप्शन डी उपरोक्त सभी। क्वेश्चन नंबर 44 में सही आंसर है ऑप्शन डी उपरोक्त सभी। जो दीन दीनानाथ घास है वह एक विदेशी घास है। घास की पत्तियां चौड़ी धारदार व रसीली होती है। वर्षा ऋतु के प्रारंभ में जून जुलाई में इसकी बुआई हो जाती है। साथ ही साथ मैं आपको बता दूं, जो इसकी कटाई होती है वह बोने के 50 से 60 दिन के बाद में की जाती है।
और इसकी जो फार्म फर्में हैं उससे हे भी बनाई जाती है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 45, सूखा एवं अभावग्रस्त क्षेत्रों हेतु पशुओं का आहार है। हमारे ऑप्शन है ऑप्शन ए गन्ने की खोई सूखी पत्तियां, ऑप्शन बी मूंगफली का ऊपरी छिलका, ऑप्शन सी सूखी बांस की पत्तियां, ऑप्शन डी उपरोक्त सभी। क्वेश्चन नंबर 45 में सही आंसर है ऑप्शन डी उपरोक्त सभी। जो सूखा अभावग्रस्त क्षेत्र है वहाँ पर गन्ने की खोई सूखी पत्तियां भी पशुओं का आहार होता है, मूंगफली का ऊपरी छिलका भी आहार होता है और सूखी बांस की पत्तियां भी आहार होती है। स्टूडेंट, ये थे हमारी पशुपालन विज्ञान से टॉप 45 क्वेश्चंस। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। चैनल पर आप नए हैं तो फटाफट से चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब ताकि आपको न्यू वीडियो नोटिफिकेशन मिलने में आसानी रहे। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स को ज़रूर शेयर करिए जिससे वो भी अपनी पशु परिचर की तैयारी, क्योंकि स्टडी चैनल पर अपलोड की गई थ्योरी क्लास और टॉप क्वेश्चन सीरीज की क्लासेज के माध्यम से काफ़ी शानदार तरीके से तैयारी कर पाए। स्टूडेंट, वीडियो देखने के लिए थैंक यू। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर।